Good morning everybody, Success Point Deoband में आपका फिर से स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम करते हैं GK सीरीज नंबर एट और जो <clears throat> ecology पर बेस्ड होगी, पारिस्थितिकी तंत्र। देखना, कल जो हमने वीडियो बनाई थी इसमें सीरीज नंबर सेवन, ये पारिस्थितिकी पार्ट फर्स्ट था और उसमें कुछ डेफिनेशन डेफिनेशंस थी या फिर जो कुछ हमने टर्मिनोलॉजी या शब्दावली उसकी डिस्कस की थी। आज उसी पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस होंगे जो विभिन्न परीक्षाओं में प्रश्न पूछे गए हैं। तो आज के क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे जो लोक सेवा आयोग या यूपी टेट या अन्य परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछे गए हैं। स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, पारिस्थितिकी निम्न के बीच पारस्परिक संबंध का अध्ययन है। देखना यूपी आरओ में क्वेश्चन आया 2014 में। तो किस किस के अध्ययन को पारिस्थितिकी बोलते हैं? जीव और वातावरण, जीव और वातावरण के जो संबंध आपस में होंगे ये पारिस्थितिकी तंत्र कहलाएंगे। आप ये समझिए, जैसे कोई पर्टिकुलर स्थान होता है, इसमें यहाँ पर जीव जंतु रहते हैं और ये एक दूसरे पर कैसा प्रभाव डालते हैं या उसको हम ecosystem या ecology कहेंगे। तो जीव जंतु की और उसके वातावरण के संबंध को क्या कहेंगे हम? पारिस्थितिकी तंत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी संकल्पना का आ, को प्रतिपादित या प्रस्तावित किसने किया था? देखना स्पेलिंग थोड़ी मिस्टेक हो रही है। तो यूके PCS में क्वेश्चन पूछा गया, उत्तराखंड PCS 2005 में। इसके लिए एक पर्यावरणविद हैं टोन्सले। टोन्सले ने सबसे पहले इस सिद्धांत या संकल्पना प्रस्तुत की थी, किसकी? पारिस्थितिकी तंत्र की। पारिस्थितिकी तंत्र है ना, ecosystem, क्या कहेंगे इसको? ecosystem, ecosystem की संकल्पना प्रस्तुत की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से <clears throat> इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कृत्रिम परितंत्र है जो आर्टिफिशियल हम परितंत्र बनाते हैं यानी कि ecosystem. यह आ जाएगा इसमें पहला ऑप्शन है तालाब, खेत, वन या कोई नहीं। तो इसमें खेत आ जाएगा। खेत भी स्पेशली कौन सा, जैसे धान का खेत होता है, धान का खेत, धान जैसे हम चावल उगाते हैं। तो यूपी PCS 2013 में क्वेश्चन पूछा गया है। देखना, लोक सेवा आयोग में पर्यावरण को काफ़ी बढ़ावा दे रहे हैं, environment को, इससे काफ़ी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। वैसे तो भूगोल का रहता ही है, लेकिन ये उसमें एक स्पेशल पार्ट होगा। तो आंसर क्या आ जाएगा इसका? धान का खेत, बी आंसर। एक अन्य परीक्षा में और भी क्वेश्चन पूछा गया है यही, तो उसमें खेत ना होकर ऑप्शन में धान का खेत है, इसलिए आपको मैंने बताया कि धान का खेत इसका प्रॉपर आंसर होगा। एक बार क्वेश्चन यह भी आया है कि धान के खेत से जो उसमें झाग उठते हैं, एक जैसे धान जहाँ पर होगा उसकी जड़ों में झाग उठते हैं, कुछ ऐसे फोम टाइप में होंगे, उसमें क्या होती है, इससे मीथेन गैस भी उत्सर्जित होती है, मीथेन, मीथेन गैस। क्वेश्चन आया हुआ है कि धान के खेत से कौन सी गैस उत्सर्जित होती है, तो आंसर क्या हो जाएगा? मीथेन सी एच फोर, है ना। ये भी क्वेश्चन अलग से आया हुआ है, तो आप चाहे तो नोट कर लीजिए इसे भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पारिस्थितिकी तंत्र के विषय में सही नहीं है?
तो जो सही नहीं है क्या, यह एक बंद तंत्र होता है, नहीं यह एक ओपन सिस्टम होता है। तो यूपी PCS प्री 2015 में क्वेश्चन आया हुआ है। वह जैविक और अजैविक तत्वों के संगठन में युक्त होता है, बिल्कुल सही बात है। सेकंड है से इसकी अपनी खुद की उत्पादकता होती है, जैसे इसमें चरण दर चरण होते हैं, प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता, द्वितीय श्रेणी के, तीसरे श्रेणी के, तो एक दूसरे के लिए वो क्या एक चयन का श्रृंखला का कार्य करते हैं। तो डी ऑप्शन है यह प्राकृतिक संसाधन तंत्र है, बिल्कुल सही है। तो ये दिया ना इसमें, यह एक बंद तंत्र है, बंद नहीं, ये ओपन सिस्टम होता है, ये है ना, खुला तंत्र होता है। तो इसमें सी आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन पूछा गया कि कौन सा सही नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं, पारिस्थितिकी निकाय यानी कि ecosystem, पारिस्थितिकी तंत्र, पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत क्या है? सबसे पहले हमें ऊर्जा कहाँ से मिलती है? तो सूर्य से सबसे पहले ऊर्जा मिलती है, क्योंकि सूर्य से ही ग्रह और उपग्रह, जो कि हमारी जो पृथ्वी है ये भी सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होती है। देखना, सूर्य एक तारा होता है, इसको आप ऐसे समझिए, ये सूर्य है, तो सूर्य के ग्रह होते हैं फिर, और ग्रहों के उपग्रह हुआ करते हैं। तो वर्तमान में कितने हैं ग्रह टोटल प्लैनेट्स? आठ होते हैं। आठ में पहला बुध हो जाएगा, फिर शुक्र आ जाएगा और फिर पृथ्वी। तो जितने भी ग्रह या उपग्रह होते हैं इनका अपना प्रकाश नहीं है, सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं। और ऐसा आकाशीय पिंड जिसका अपना प्रकाश होता है और वो ब्रह्मांड के चक्कर लगाता है, उसको हम क्या तारा बोलते हैं। तो ये क्या है, सूर्य एक तारा भी है, एक स्टार भी है। सूर्य एक तारा है जो पृथ्वी के सबसे नज़दीक का है, और सूर्य के अलावा दूसरा प्रोक्सिमा सेंचुरी या साइरस डॉग एक तारा होगा, वो पृथ्वी के सूर्य के अलावा अन्य दूसरा तारा होता है। <clears throat> तो सभी ग्रहों या उपग्रहों के लिए ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या हो जाएगा? इसमें सूर्य की ऊर्जा है ना, सोलर एनर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कार्य से पारिस्थितिकी संतुलन बिगड़ता है? जो ecosystem बिगड़ता है, ecology जो सिस्टम ये ब्रेक होता है, चैन इसमें खराब होती है। तो यूपी आर ओ और ए आर ओ प्री 2014 में क्वेश्चन आया हुआ है। तो इसमें है वनों को काटना या लकड़ी को काटना। तो लकड़ी काटना जो होता है ये क्या सबसे अधिक हानिकारक होता है ecosystem के लिए। दूसरा इसमें सामाजिक वानिकी यानी कि जो सोशल फॉरेस्ट्री होती है, जैसे हम खेतों में पॉपुलर या यूकेलिप्टस उगाते हैं उसको हम काट भी लेते हैं, ये तो एक वानि सामाजिक वानिकी है, इसको हम फिर से उगाते हैं। वन महोत्सव, वन रोपण, तो ये तो तीनों लाभकारी होंगे इसके लिए। लेकिन जो लकड़ी हम वनों को काटते हैं जो दोबारा उगाते नहीं है, ये सबसे हानिकारक होता है, पारिस्थितिकी संतुलन को ये बिगाड़ता है लकड़ी काटना। तो आप ये नोट करते रहिए साथ साथ, और इनका फिर रिवीजन, इससे हमें एक आइडिया हो जाएगा कि जो हम वीडियोज़ बना रहे हैं, हम जो कहीं पर पढ़ते हैं वो सही डायरेक्शन में है या नहीं। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन, जीव भार का पिरामिड किस पारिस्थितिकी तंत्र में उलट जाता है, है ना। जीव भार का पिरामिड, जैसे एक पिरामिड होता है ना, एक प्रथम श्रेणी के, द्वितीय श्रेणी के और तृतीय श्रेणी के। कल की वीडियो में पूरा बताया गया, इससे पहले एक पारिस्थितिकी वीडियो फर्स्ट देख लेना, उससे यूपी PCS प्री 2013 में क्वेश्चन आया हुआ है। क्या है, पहला वन है, दूसरा तालाब और ये घासीय स्थल, शुष्क स्थल। तो पिरामिड तंत्र किसको उलट जाता है, तालाब, तालाब जो जलीय होगा। और वैसे यही परितंत्र जो समुद्रिक होता है सबसे अधिक हमारी पृथ्वी पर पाया जाता है। जलीय भाग पृथ्वी पर 71% होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी तंत्र में जैविक घटकों में कौन सा उत्पादक है? उत्पादक जो प्रोड्यूसर का कार्य करता है, प्रोड्यूसर। तो इसमें क्या हरे पेड़ पौधे हो जाएंगे। आपको बताया था पहले भी कि जो पिरामिड हमारा होता है, प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता, द्वितीय श्रेणी के और ये तृतीय, ये पहले और ये दूसरे और तीसरे। प्रथम श्रेणी में उपभोक्ता में कंज्यूमर के कौन आएंगे? इसमें ऐसे जानवर आएंगे जो शाकाहारी होते हैं, शाकाहारी। और दूसरे में कौन से होते हैं? मांसाहारी, मांसाहारी प्राणी। और तीसरे में होंगे जो सर्वहारी होते हैं। सर्वहारी का मतलब जो ऐसे प्राणियों का शिकार करते हैं जो घास भी खाते हैं और या जो मांस भी खाते हैं, सर्वहारी उन सब का शिकार करते हैं। इनसे ऊपर होता है फिर एक उत्पादक। उत्पादक में क्या आ जाएंगे? सभी पेड़ पौधे आ जाएंगे, पेड़ पौधे सभी जो प्लांटेशन है ये पेड़ पौधे किस में आएंगे? उत्पादक में। तो हरे पौधे किस में? उत्पादक में। गाय मोर, गाय जैसे घास खाती है, है ना, गाय ऐसे प्राणी को नहीं खाती जो मांसाहारी होते हैं, तो गाय किस में आ जाएगी? प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता में आएगी, है ना। मोर किसको खाता है? जैसे मोर मांसाहारी जैसे सांप को खा लेता है कुछ भी, ये इसमें आ जाएगा सेकंड में। और बाघ है जैसे वो सबको खाता है, मांस खाने वाले को भी, बिना मांस खाने वाले को भी, ये किस में आ जाएगा? सर्वहारी में आ जाएगा। और हरे पौधे किसमें? उत्पादक। तो उत्पादक किसका कार्य करते हैं? ये इन्हें तो सूर्य की ऊर्जा चाहिए, वहाँ पर एक फोटोसिंथेसिस या प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, इससे हरे पौधे उगते हैं जो ग्रो होते हैं, विकसित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परितंत्रों की घटती उत्पादकता के क्रम में उनका निम्नलिखित में से कौन सा अनुक्रम सही है? देखना IAS प्री 2013 में क्वेश्चन आया हुआ है, तो इसका लगभग हर क्वेश्चन इसमें आता ही है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है परीक्षा के दृष्टिकोण से। तो इसमें है महासागर, झील, घास और घास स्थल और मैनग्रोव। देखना मैनग्रोव वन क्या होते हैं पहले इसको समझ लेते हैं। मैनग्रोव जहाँ पर कोई जलीय भूमि ये होगा स्थल, यानी कि या कहिए नदी के बीच का भाग है या फिर समुद्र का किनारा, इसके किनारों पर जो उगने वाले पौधे होते हैं उनको मैंग्रोव बोलते हैं। मैनग्रोव है ना, मैन मैनग्रोव, मैनग्रोव वन होंगे जो समुद्र के किनारे या किसी नदी के किनारे पर उगते हैं। विश्व का सबसे बड़े मैनग्रोव वन ये सुंदरवन के डेल्टा में पाए जाते हैं। सुंदरवन का डेल्टा, सुंदरवन ये कहाँ है? पश्चिम बंगाल में, सुंदरवन वेस्ट बंगाल में है। तो गंगा नदी एक डेल्टा बनाती है वहाँ पर, इस डेल्टा के जो पास में किनारों पर जो पेड़ उगते हैं क्या आ, क्या लाएंगे? मैनग्रोव वन। और ये इरोजन को रोकते हैं, जो समुद्र के किनारे तट होंगे ये भूमि के कटाव को रोकते हैं। तो इनकी सबसे बड़ी महत्ता होती है क्योंकि ये दलदली स्थानों पर या ये जलीय स्थानों पर उगते हैं। इनके ग्रो होने के लिए या जो इनमें वृद्धि होती है उसके लिए सेलेंट्री होनी चाहिए या सोडियम होना चाहिए उसमें, जैसे NaCl होता है सोडियम क्लोराइड, उससे ग्रो होते हैं। तो क्या आ जाएगा इसका आंसर? मैनग्रोव, घास स्थल, झील और महासागर। तो क्वेश्चन है परितंत्रों की घटती उत्पादकता के क्रम में उनका निम्नलिखित में से कौन सा अनुक्रम सही है? तो जैसे मैनग्रोव है उससे फिर घास स्थल भी कम हुए, फिर झील भी, फिर महासागर भी, तो ये इसका बेस्ट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन आया है कि मैनग्रोव वन सबसे अधिक कहाँ है? सुंदरवन। साथ साथ ये भी आप नोट करते रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक स्थायी परितंत्र है ना या पारिस्थितिकी तंत्र निम्नलिखित में से कौन सा है जो स्थायी है? तो महासागर हो जाएगा, महासागर या जलीय, जलीय भाग, जलीय भाग और महासागर। अन्य परीक्षाओं में ऑप्शन जलीय भाग करके आया हुआ है, ये हमारी पृथ्वी पर 71% पाया जाता है। तो यूपी PCS प्री 2013 में फिर से क्वेश्चन है, है ना, देखना ये IAS 2013 में क्वेश्चन है, इससे पहले जो क्वेश्चन था वो भी 2013 में क्वेश्चन था। तो स्थायी परितंत्र सबसे अधिक कौन सा है? ये हो जाएगा हमारा महासागर, क्योंकि इसी में सबसे अधिक प्राणी या जीव जंतु पाए जाते हैं, जैसे मछलियाँ भी होती हैं इसमें। नेक्स्ट देखते हैं, एक तालाब के परितंत्र में जीव भार का पिरामिड होता है, है ना, उल्टा होता है। जैसे तालाब के अंदर जीव भार का जो पिरामिड होगा, जैसे हम प्रथम श्रेणी, द्वितीय और तृतीय पढ़ते हैं, तो इसमें क्या तृतीय, द्वितीय और प्रथम आ जाएगा। SSC सीजीएल में क्वेश्चन आए ग्रेजुएट लेवल में 2002 में, है ना, तो उसमें तालाब में क्या परितंत्र ये उल्टा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मनुष्य के जीवन को पूर्ण रूप से धारणीय करने के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि को क्या कहते हैं? तो ये यूपी PCS प्री 2012 में क्वेश्चन है। तो इसे क्या कहेंगे हम? पारिस्थितिकीय पदछाप। पदछाप का मतलब ये हुआ एक मनुष्य को अपना जीवन यापन करने के लिए जितनी भूमि की आवश्यकता होती है उसको ecology ये, ये बोलते हैं, पदछाप। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखना, खाद्य में ऊर्जा का प्रवाह होता है एक दिवसीय, द्विदिवसीय, चतुर्दिवसीय या त्रिदिवसीय। एक दिवसीय का मतलब ये हुआ कि जैसे प्रथम श्रेणी के जो उपभोक्ता हैं, या आप समझो यहाँ पर जो उत्पादक होते हैं, उत्पादक, उत्पादक को, को उत्पादक का भोजन कौन करते हैं? जो प्रथम श्रेणी के होते हैं। प्रथम श्रेणी का जैसे हिरण है ना, ये आ जाएगा इसमें हिरण, हिरण इसका भोजन करेगा। और हिरण का भोजन कौन करते हैं? जैसे और आ, होते हैं उसमें द्वितीय श्रेणी में, जैसे अगर मान लीजिए कि ये शेर भी आता है इसमें, शेर इसमें भी आ जाएगा, तो ये किसमें? सेकेंडरी में। और टर्सरी में क्या आ जाएगा? टर्सरी में जो इनका भी भोजन करते हैं, यानी कि हिरण को कुछ जनजातियाँ भी होती हैं, शेर वैसे दोनों में आते हैं, शेर इसका भी भोजन करते हैं उसका भी, है ना, अन्य प्राणी जो हिरण, हिरण का करते हैं। तो उत्पादन का जो भोजन करेगा प्रथम श्रेणी, और जो इनका भोजन करेगा द्वितीय श्रेणी, और जो इनका भोजन करता है वो तृतीय श्रेणी में आते हैं या सर्वभक्षी में आते हैं, वो सर्वभक्षी, है ना। तो ये जो क्रम चलता है हमारा, ये एक ही दिशा में चलता है, है ना। जैसे वो नहीं कि द्वितीय श्रेणी का जो उपभोक्ता है इसका हिरण शिकार करेगा, हिरण कभी शिकार नहीं करता है तो घास पर डिपेंड रहता है, यानी कि वनस्पति खाता है जीवित रहने के लिए। तो इसका जो क्रम रहता है ये हमेशा एक देशीय रहता है, एक ही दिशा में, एक दस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी तंत्र में किसका चक्रण नहीं होता? किसका चक्रण नहीं होता? जैसे कार्बनिक पदार्थों का इसका तो होता है, अकार्बनिक पदार्थ ये भी होता है, जल का भी होता है, ऊर्जा का नहीं होता, क्योंकि ऊर्जा तो हमें सूर्य से मिलती है कि, है ना, ये तो सभी प्राणियों को मिलेगी। जैसे सूर्य होता है तो सूर्य में उत्पादक को मिलती है, यानी कि हरे जो पौधे होंगे वनस्पति, प्रथम श्रेणी के प्राणियों को, द्वितीय श्रेणी और टर्सरी तीनों को मिलती है। तो इसमें क्या आ जाएगा, ऊर्जा का ये चक्रण में इसका स्थान नहीं होता। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन, Ecology या पारिस्थितिकी शब्द देने वाले कौन थे, है ना, ई हेकल। ई हेकल ने क्या किया था, पारिस्थितिकी, केवल पारिस्थितिकी, और जो हमने टोन्सले पहले पढ़ा है वो पारिस्थितिकी तंत्र था। पारिस्थितिकी, Ecology और इको, ecosystem अलग अलग हैं। अगर क्वेश्चन आता है ecosystem ने किसने किया था, टोन्सले ने था, है ना, टोन्सले, टोन्सले ने किसका, ecosystem यानी कि पारिस्थितिकी तंत्र, ecosystem. अगर ये आता है ecosystem शब्द का प्रयोग किसने किया, टोन्सले ने, और अगर आए Ecology शब्द का प्रयोग ये हेकल ने किया था। अलग अलग दोनों क्वेश्चन है। यूपी PCS प्री दो हज़ार पिचानवे, ये उन्नीस सौ पचानवे क्वेश्चन आए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक आहार है ना श्रृंखला का क्रम नहीं है? कौन सा एक आहार, तो श्रृंखला का जो क्रम नहीं है, IAS प्री 2014 में क्वेश्चन है, है ना। डायटम, कार्टेशियन, हेरिंग, ये श्रृंखला का एक नहीं है। कार्टेशियन जैसे प्लेन्स के कुछ नाम होते हैं तो ये, ये प्लेन्स होंगे, या डायटम है ना, ये ऐसे ही नोट कर लीजिए, मुझे भी इसकी हेरिंग के बारे में नहीं पता। तो कार्टेशियन ये तो मैदान होते हैं, डायटम ये तो मैदानों के नाम होते हैं। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, IAS प्री में क्वेश्चन है 2013 में, परितंत्र के खाद्य श्रृंखलाओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखना, खाद्य श्रृंखला उस क्रम का निर्देशन करती है जिसमें जीवों की एक श्रृंखला एक दूसरे के आहार द्वारा पोषित होती है। बिल्कुल सही है कि ये खाद्य श्रृंखला पर लागू होगी। खाद्य श्रृंखला उस क्रम का निर्देशन करती है <clears throat> जिसमें जीवों की एक श्रृंखला एक दूसरे को आहार पोषित करती है। सेकंड, इसमें खाद्य श्रृंखला के जाति की समष्टि के अंतर्गत पाई जाती है, ये गलत हो जाएगा इसमें। दूसरा इसमें सी, खाद्य श्रृंखला उस प्रत्येक जीव की संस्थाओं का जो एक दूसरे के द्वारा खाई जाती है, है ना, निर्देशन करती है नहीं। इसमें बेस्ट आंसर जो होगा ए ही आंसर आ जाएगा, केवल ए। उपयुक्त कथनों में कौन सा सही है, तो कौन सा सही है, ए सही है, पहला इसमें सही हो जाएगा ए ऑप्शन। IAS प्री 2013 में क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट देखते हैं, परितंत्र का गति हृदय कहलाता है, है ना, परितंत्र की हृदय गति या गतिक हृदय क्या कहलाता है, ऊर्जा प्रवाह और खनिज चक्र। पहला ऑप्शन दिया है उत्पादक व ऊर्जा, दूसरा उपभोक्ता और खनिज चक्र, तीसरा है उत्पादक व खनिज चक्र, मिनरल्स है ना। तो इसमें क्या आ जाएगा, ऊर्जा प्रवाह और खनिज चक्र, यानी कि हमें कुछ मिनरल्स भी चाहिए और ऊर्जा भी चाहिए। ये किसका हो जाएगा, परितंत्र का गतिक हृदय, है ना। इससे हमारे सिस्टम को एक गति मिलती है, है ना, कि कौन किसका भोजन ऐसे करेगा, ये चक्र ऐसे चलता रहता है कि। ओके, नेक्स्ट इसमें <clears throat> एक से अधिक, एक से अधिक जातियों का समूह जो किसी स्थान पर रहता है वो क्या कहलाता है उसको, जैसे बायोम कहेंगे या जैव समुदाय। जैव समुदाय क्या आ जाएगा, ये उसमें जातियों का समूह जो किसी स्थान पर निवास करता रहता है उसके हैबिटेट को कहेंगे। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, बी, एक से अधिक। इसमें आंसर में परितंत्र भी दिया है, जैव समुच्चय भी दिया है, ए और सी दोनों, तो जैव समुदाय इसका ये विकल्प हो जाएगा। नेक्स्ट इसमें क्वेश्चन, हैदराबाद में स्थित हुसैन सागर झील किस जीव की वृद्धि से नष्ट हुई? कौन सा उसमें जीव था या वनस्पति जीव जिसमें, जिसकी वृद्धि से, क्या लिखा है, वृद्धि, इसकी वृद्धि से नष्ट हुई है। तो लेमना, हाइड्रिला, मगरमच्छ या जलकुंभी। जलकुंभी एक हाइड्रोफाइट्स होगा, जल में उगने वाला एक पौधा होता है जलकुंभी। जलकुंभी ने नष्ट किया है हुसैन सागर झील। इसकी महत्ता कम होती जा रही है हुसैन सागर, क्योंकि उस झील में काफ़ी है जलकुंभी, ये उग जाती हैं तो ये हानि पहुंचाती हैं उसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी तंत्र की संकल्पना को प्रस्तावित किसने किया था? उत्तराखंड PCS प्री 2015 में क्वेश्चन पूछा गया है, देखना टोन्सले ने, है ना। पारिस्थितिकी तंत्र ecosystem, एक हमने हेकल अभी पढ़ा है, उन्होंने केवल पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग किया था और पारिस्थितिकी तंत्र यानी कि ecosystem जो शब्द का प्रयोग किया है, ecosystem S Y S T M, ecosystem शब्द का जो प्रयोग किया है किसने, टोन्सले ने किया है। तो ये दोनों पर्यावरणविद अलग-अलग हैं, तो इन्हें अलग ही आप नोट कीजिए। नेक्स्ट देखते हैं, <clears throat> घास स्थलीय परितंत्र में संख्या का पिरामिड होता है, है ना। घास परितंत्र में कैसा बनता है, संख्या का पिरामिड सीधा, और उल्टा कहाँ बनेगा, तालाब में। तो घास जो स्थलीय परितंत्र में की संख्या का पिरामिड, तो ये तो सीधा होता है, जैसे पिरामिड नुमा आपको बताया प्रथम श्रेणी, द्वितीय श्रेणी और तृतीय श्रेणी जो बनते हैं ये सीधा बनता है, लेकिन ये अगर देखें कि तालाब में उल्टा बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी निशय, पारिस्थितिकी निशय आला की संकल्पना को प्रतिपादित किया था। इसमें निश्चय का मतलब होता है एक जैसे विषय वस्तु होती कुछ, तो पारिस्थितिकी निश्चय का शब्द से पहले जो प्रयोग किया था ये ग्रीनले ने किया था। ग्रीनले एक पर्यावरणविद हुए हैं ग्रीनले, और इसमें ऑप्शन में डार्विन या ओडम या स्पार्क भी दिया हुआ है, ये नहीं है तीनों, तो क्या आ जाएगा ग्रीनले। और ये यूपी PCS में मेंस में क्वेश्चन पूछा गया, देखना 2014 में। तो प्री और मेंस दोनों के लिए ओरिएंटेड है वैसे तो। आगे परितंत्र में मानव, मानव क्या होता है, सर्वहारी। सर्वहारी किसे कहेंगे, जैसे मानव, मानव तो मांसाहारी होता है, तो अगर ये देखते हैं हम, ये प्रथम श्रेणी, द्वितीय और तृतीय में ये किस में आता है, ये तो प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता है, द्वितीय श्रेणी के, और ये तीसरे होते हैं। तो मानव वैसे दूसरी और तीसरी दोनों में आता है। मानव क्या मांसाहारी भी होता है, शाकाहारी। तो शाकाहारी तो वो होते हैं जो केवल वनस्पति पर डिपेंड होते हैं, और मांसाहारी वो जो उन प्राणियों को खाएंगे जो वनस्पति को खाते हैं, और तीसरे सर्वाहारी वो होते हैं जो उन प्राणियों का भोजन करते हैं जो मांसाहारी होते हैं। यानी कि मनुष्य ऐसे बहुत कम है, लेकिन जनजातियाँ होती हैं, अफ्रीका की जनजातियाँ, वो शेर का भी शिकार कर लेती हैं और भी जानवरों को खाती हैं। वो ऐसे जानवरों का शिकार कर लेती हैं जो यानी कि मांसाहारी भी होते हैं। तो इसमें क्या आ जाएगा? सर्वहारी। सर्वहारी क्या होंगे? ओमनीवोरस कहेंगे जिसको इंग्लिश में। तो इसमें सर्वहारी आ जाएगा। परितंत्र में मानव सर्वहारी है। तो यूपी PCS में प्री 2004 में क्वेश्चन पूछा गया। नेक्स्ट देखते हैं, एक परितंत्र में कौन से दो घटक होते हैं, है ना। हिमाचल PCS में क्वेश्चन पूछा गया है। एक इसमें कौन कौन से घटक होंगे? एक तो जीवीय और अजीवीय। ये घटक कंपोजर, कंपोजर क्या होते हैं? जैसे जितने भी पेड़ पौधे प्राणी है ना, ये जब नष्ट होंगे यानी कि डेथ हो जाती है, मृत्यु हो जाती है, उसके बाद में इनको फिर आ, ये जैसे बैक्टीरिया कवक होते हैं, एक तो जैसे जीवाणु है ना, जीवाणु जीवाणु या बैक्टीरिया उनको नष्ट करते हैं, या फिर कवक भी होते हैं, कवक। इन्हें हम क्या कहते हैं कि ये जीव और अजीव, ये इसका डिकम्पोज करते हैं, है ना। जैसे प्राणी है, किसी की डेथ हुई तो उनका भोजन कुछ पक्षी करते हैं, मरे हुए प्राणियों का जो मांस खाते हैं, और फिर वो जो प्राणी जब अंतिम रूप से उसमें कुछ वेस्ट है वहाँ पर बैक्टीरिया उसका भोजन करते हैं, तो बैक्टीरिया को ये पृथ्वी का मेहतर भी बोलते हैं, मेहतर यानी कि सफाई करने वाला। ये क्वेश्चन कल की वीडियो में आपको बताया था, आप चाहे तो उसे देख सकते हैं, ऊपर आई बटन में उसका लिंक दिया हुआ है। <clears throat> तो इसमें क्या आ जाएगा? जीव और अजीव। और अगर ये जीव या अजीव नहीं दिया हुआ तो ऑप्शन में जीवाणु और कवक आएगा तब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व समस्त समस्त पृथ्वी पृथ्वी में सर्वाधिक पाया जाता है? सर्वाधिक क्या होता है? जैसे सिलिकॉन, ऑक्सीजन, लोहा, एल्युमिनियम। लोहा फेरस है ना, ferrous, F E double R, ferrous. जैसे ऑक्सीडेशन होता है हर चीज़ का ऑक्सीकरण, वो फेरस ऑक्साइड में बनती है। वैसे एक परीक्षा थी उसमें लोहा ऑप्शन में नहीं था, तब इसका आंसर ऑक्सीजन दिया था। तो ऑक्सीजन भी और लोहा भी वैसे दोनों ही हो सकते हैं एक ये, है ना। जैसे ओ साफ बनता है, O S A F, oxygen, silicon, aluminium, ferrous, ये तत्व तो हमारी पृथ्वी में पाए जाते हैं। और उसकी फिर अलग अलग परत होती है, क्रस्ट, मेंटल, कोर, इनमें भी अलग अलग हैं। ये आपको ज्योग्राफी में फिर बताएंगे। ओके, ये क्वेश्चन किस में है? यूपी लोअर PCS में 2002 में क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरिक्ष यान में बनाया गया परितंत्र। अंतरिक्ष यान में कैसे बनता है? कृत्रिम परितंत्र, है ना। SSC CPO 2003 में क्वेश्चन पूछा गया। वो हम आर्टिफिशियल तरीके से बनाते हैं उसमें, चूँकि अंतरिक्ष यान में हमें काफ़ी दिनों तक रहना पड़ता है और वायु दाब जैसे ऊपर जाएंगे तो धीरे धीरे कम होता चला जाएगा, हमें लो एयर प्रेशर पर रहना पड़ता है। तो ये जो सेल टाइप में बनता है, कैप्सूल नुमा आकृति बनती है, इसी में सब कुछ क्रिएट किया जाता है और अंतरिक्ष यात्री इसी में रहते हैं काफ़ी दिनों तक। तो ये परितंत्र एक कृत्रिम है, आर्टिफिशियल तरीके से बनाया हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं, मानव द्वारा बनाया गया पारिस्थितिकी तंत्र, है ना, फसल परितंत्र। जैसे हम फसल परितंत्र बना सकते हैं, फसल चक्र होता है कि कि किस खेत में किसके बाद में कौन सी फसल उगानी है, एक फसल चक्र, ये हमारे अपने ऊपर डिपेंड करता है। तो एक कृत्रिम परितंत्र आ जाएगा, फसल परितंत्र।
नेक्स्ट इसमें एक परितंत्र में मानव व सभी जंतु होते हैं, है ना, किसमें होंगे? जैसे उपभोक्ता होते हैं। उपभोक्ता क्या? कंज्यूमर, जैसे प्रथम श्रेणी के होंगे, द्वितीय श्रेणी के और तृतीय श्रेणी के। ये भी आपको बताया था, तो कल की वीडियो में काफ़ी डीपली हमने इस पर चर्चा की है, आप चाहे तो उसे देख सकते हैं कि उपभोक्ता कंज्यूमर कौन होते हैं। तीन ही श्रेणियाँ होती हैं। प्रथम श्रेणी में आते हैं जो शाकाहारी होते हैं, केवल ऐसे प्राणी जो उनका भोजन करते हैं वनस्पति का या अन्य पेड़ पौधों का। तो तीन प्रकार के उपभोक्ता होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, परितंत्र में होती है। परितंत्र में क्या, एक जो ecosystem हम बनाते हैं परितंत्र, इसमें ऊर्जा और खनिज दोनों दोनों को हानि होती है परितंत्र में। जैसे ऊर्जा और खनिज दोनों को लाभ होता है, ऊर्जा और खनिज दोनों को हानि होती है, क्योंकि ऊर्जा भी लॉस होती है और खनिज पदार्थ भी इसमें कम होते जाते हैं, क्योंकि एक दूसरे का उपभोग करते हैं ecosystem में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी परितंत्र में होते हैं जैविक और अजैविक पदार्थ होते हैं, है ना, कुछ जैविक बायोलॉजिकल होंगे, नॉन बायोलॉजिकल होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, खाद्य श्रृंखला के आधार पर जीवधारी होते हैं। प्रकाश संश्लेषण जीवधारी, खाद्य श्रृंखला में जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होगी उसमें पादप होंगे, यानी कि वनस्पति, वनस्पति ये सबसे अधिक होंगे। और सूर्य के प्रकाश से ये क्या करते हैं, सनलाइट की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया से विकसित होते हैं, जैसे पेड़ पौधे जो भी हो जाएंगे। नेक्स्ट इसमें एक तालाब परितंत्र में बड़ी मछली, कछुए और मेंढक होते हैं, तो क्या ये किस में आएंगे? जैसे मछली छोटी मछली को खाती है, द्वितीय श्रेणी के हो जाएंगे, यानी कि मछली मछली को खाती है एक तो, है ना। मेंढक भी ऐसे प्राणी को खाएगा जैसे टिड्डे को खाएगा, कछुए का भी ऐसे ही भोजन होता है, तो जैसे ग्रास ऊपर को मेंढक खाते हैं, ये क्या द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता हो जाएंगे। द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता उनका भोजन करते हैं जो सजीव होते हैं। नेक्स्ट, परितंत्र बाज का स्थान है। परितंत्र में बाज का स्थान सर्वोच्च उपभोक्ता है ना। बाज जैसे सांप का भी शिकार करता है कुछ भी, ये तृतीय श्रेणी में आएगा, फर्स्ट सेकंड और थर्ड, फर्स्ट सेकंड और थर्ड में ये किस में बाज आ जाएगा, थर्ड में आ जाएगा, यानी कि सर्वोच्च उपभोक्ता होगा। ये किसी का भी आ, ये शिकार कर सकता है, यानी कि भोजन कर सकता है, उसका मांस खाता है। जैसे जैविक घटक को विभाजित किया गया है किसमें, उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक में, है ना। जैविक घटक तो अपघटक भी होते हैं। अपघटक क्या, जो बाद में किसी जीवाश्म को डिकम्पोज करते हैं, उसकी फिर जैव खाद भी बनाते हैं वो, तो इसमें डी आ जाएगा उपरोक्त सभी। तो ये जो इस टाइप से क्वेश्चन थे ये विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए हैं। कल की वीडियो अगर आपने देखी हो तो उसमें आप टेली कर लीजिएगा कि ये जो क्वेश्चन है उसमें वीडियो में बताए गए हैं या नहीं। तो हमारी ये कोशिश रहती है कि हम आउट ऑफ ट्रैक ना हो जाएं कहीं, है ना। हर संभव ये कोशिश करते हैं कि to the point, pin point हम लोग पढ़ें, है ना। चूँकि समय की कीमत बहुत है आपके लिए, वैसे सभी के लिए है, क्योंकि आपकी एज दांव पर लगी हुई है, तो हम exam-oriented सिर्फ उसी की चर्चा करें जो हमारे रोज ये एग्ज़ाम उन्मुख है, exam-oriented है। तो ये मैं आशा करता हूँ आपकी समझ आया होगा। अगर नहीं तो कमेंट बॉक्स में आप लिख कर बताइएगा और आप नोट करते रहिए। Okay, thank you.